Computer Security Computer की अंदर Information और Data भी बहुत से खत्रात से दोचार है। इन खत्रात के लिए हम Security Risk की जाम इस्तमाल करते हैं। Computer के Security Risk से मुराद कोई भी ऐसा अमल या वाक्या है जिसके वज़ा से आपके Computer के Hardware, Software, Information या Data जाया होने का खत्रा हो। Security Risk बहुत से हैं, इन में से कुछ का हम जिकर यहां करेंगे। Hardware Theft सबसे पहला खत्रा तो आपके Hardware के चोरी होने का है। इसके लिए तो जाहरी बात एक एहत्यात आपने होद करनी है, कि आपका System Unit, Monitor या कोई भी Hardware Component चोरी ना हो जाये। Virus एक और बहुत मुशूर Security Risk जिसका नाम शायद आपने पहले सुना हो, वो Computer Virus है। Computer Virus कोई जानदार कीड़ा नहीं है, बलकि ये भी एक Software है जो आपके Computer को मनफी तरीके से मतासर करता है और आपके कामों को खराब कर सकता है। मसलन हो सकता है Virus आने के बाद आप जब Word Processor चलाएं, तो आपका Computer खुद बहुद री स्टार्ट हो जाए। कुछ Virus ज्यादा खतरनाक भी हो सकते हैं। मसलन हो सकता है Virus आने के बाद आपकी Hard Disk पर मौजूद तमाम अहम Information जाय हो जाए वगेरा। इस तरह के और बहुत से काम हो सकते हैं जो आपके लिए परिशानी का बाइस बने। ये Virus software आपकी नजरों से बचकर अपने आपको आपके Computer पर मुंतखिल करता है और फिर तखरीबी कारवाईयां शुरू कर देता है। आप सोच रहे होंगे कि ये Virus आखिर आता कहां से है। ये किसी भी और Computer से जिसमें Virus हो USB या CD वगार के जिरिए आपके Computer तक पहुंच जाता है। या फिर Internet इस्तमाल करते हुए कुछ Information के साथ Virus आपके Computer में मुंतखिल हो जाता है। Antivirus आप अपने Computer को Virus से बचाने के लिए Antivirus Software इस्तमाल कर सकते हैं। Antivirus भी एक Software ही होता है जो आपकी Hard Disk को Scan करके इसमें से Virus ढूनता है और उन्हें खत्म करने की कोशिश करता है। इसी तरह ये नए दाखिल होने वाले Virus को रोकने की कोशिश भी करता है। जैसे ही कोई Virus आपके Computer में आता है, ये आपको खबरदार करता है। जिस तरह हर रोज नए Virus आती रहते हैं, इसी तरह Antivirus Software के भी नए Version आती रहते हैं। ताकि वो नए आने वाले Virus से मुकाबला करके उनको खत्म कर सकें। Unauthorized Access एक और किसम का खत्रा जो आपके Computer Software या Hardware को होता है, उसे हम Unauthorized Access कहते हैं। जिससे मुराद ये है कि कोई भी शक्स आपकी इजाज़त के बगर आपके Computer के Software को इस्तमाल कर सकता है। इस खत्रे से निमटने के लिए सबसे पहला कदम ये है कि इसे इस्तमाल करने वाला शक्स अपनी शनाख्त करवाए। मतलब Computer को इस्तमाल करने से पहले अपना नाम और पासवर्ड लिखे। इसका फाइदा ये है कि उस computer को फिर सिर्फ वो ही शक्स इस्तमाल कर पाएगा जिससे उसका password और नाम पता होगा जब आप internet से connect होते हैं तो उस वक्त unauthorized access का मसला ज्यादा तवज्ज़ों चाहता है क्योंकि वहाँ पे आपका ज्यादा लोगों के साथ सामना होता है यानि जब आप internet से connect होते हैं तो आपका security risk मजीद बढ़ जाता है आजकल ऐसे softwares भी हैं जिनकी मदद से computer को access करने वाले तमाम लोगों का record रखा जाता है ताके आपको पता चल सके कि आपका computer कब और किस ने इस्तमाल किया एक और खत्रा ये हो सकता है कि आपने जो data अपने computer में save या महफूस किया है वो किसी वज़े से खराब हो जाए या गुम हो जाए मसलन फर्स करें कि आप computer पर एक presentation तयार कर रही है अभी आपने ये presentation महफूस नहीं की या महफूस हो रही है और light चली जाती है तो आपका सारा काम जाया हो जाता है इस मसले से बचने के लिए backup का तरीका इस्तमाल किया जाता है यानि computer में मुझूद तमाम एहम data को वक्तन फवक्तन कॉपी करके अलेदा अलेदा किसी USB, CD या DVD के देर save किया जाता है इसे backup लेना कहते हैं बहुत सी backup utilities मुझूद हैं जो backup को organize करने के लिए इस्तमाल की जाती है Software Piracy Software Piracy एक और एहम खत्रा है जिससे पूरी software industry दो चार है Software Piracy का मतलब है कि किसी software company या software developer का कुई एक software कुई और पूछे बगएर copy करके फरोखत करना शुरू कर दे ऐसा करना Software Copyright Act के खिलाफ है क्योंकि इस act के तहद अगर कोई शक्स किसी software को चोरी करे ये किसी की इजाज़त के बगएर उससे copy करके इस्तमाल और फरोखत करे तो उसके खिलाफ कानूनी कारवाई अमल में लाई जा सकती है इस मसेले से बचने के लिए Software Developers User Agreement Issue करती है Summary इस लेसन में आपने देखा के Hardware Security क्या है और Software को किस तरह की Security Risks दरपेश है Computer Virus से क्या मुराद है Virus और Anti-Virus क्या होते है Data Backup क्या है और Software Piracy क्या है इस Session की तक्मील के साथी हमारे Model 1 का एक्तताम होता है क्या है